भानपूरा छोटा बड़ा महादेव भानपूरा से 8 से 9 किलोमीटर की दूरी पर इस्ति थे अरावली परवत मालाओं के बीच इस्ति सुर्मय वादियों में इस्ति थे पहले छोटा महादेव मंदीर यह मंदीर भगवान शीव को समर्पित एतिहासिक मंदीर है यहाँ पर आपको पहाडों और चट्टानों का बहुती सुन्दर द्रश्य देखने को मिलता है यह इस्तान मंदीर अहिल्या बाई खोलकर के काल में निर्मित हुआ शीव मंदीर वजेन मंदीरों के लिए प्रसिद्ध हैं उस काल की इमारते और प्रतिमाय यहाँ की खास पहचान है छोटा महादेव में इस्तित कुंड पावंता का प्रतीक है बारिश के मोसम में यह कुंड लबालब भरा रहता है वेसे तो यह इस्तान साल भर हर्याली से सराबोर रहता है लेकिन बारिश के मोसम में यहां का वातावरण और भी अधिक खुबसुरत हो जाता है सावन महिने और महाशिवरात्री पर यहां भक्तों का जन सेलाब उमरता है इस मंदीर के उपर परवत की चोटी से आसपास का द्रश्य देखते ही बनता है बड़ा महादेव यह घने जंगलों के बीच इस्तित खुबसुरत और एथियासिक इस्थान है यहां पर इस्तित शिवलिंग का सम्मंद पोराणिक इथियास से माना जाता है यह इस्थान प्रक्रती की विस्मयकारी रूप का अद्बुत दर्शन करवाता है विशेशकर मानसुन के मोसम में जब पहाड की चोटी से ज़र्ना गिरता है तो एसा लगता है मानो प्रक्रती स्वयम महादेव का जला भिशेक कर रही है यहां इस्तित कुंड में स्नान करने के बाद लोग महादेव की पूजा अर्चना करते हैं इस इस्तान के चारो और का वातावरण बहुत ही शान्त और मन को सुकुन प्रदान करने वाला है सावन माह और माहा शिवरात्री पर बड़ी संख्या में भक्त अपनी आस्ता को प्रदर्शित करने आते हैं दोनों ही महादेव पिकनिक, स्पोर्ट, पार्टी या कार्यकरन के लिए बहुत ही शान्दार इस्तान है यहां पहुचने के लिए उत्तम सडक मार्ग भी उपलब्द है यहां आपको वाहन पार्किंग की सुविधा भी मिल जाएगी भानपुरा तहसिल सहित मनसुर जीले के पर्यटन इस्तलों में सम्मिलि थें आस्ता, भक्ती, पोरानिक इत्यास और प्राक्रतिक सोंदर्य का प्रतीख है आप भी भानपुरा तहसिल के बड़ा महादेव और छोटा महादेव के प्राक्रतिक पर्यटन और एठियासिक इस्थानों पर अवश्य पधारे और प्रक्रति के इस मनोरम द्रश्य का लाब उठाए आप MP7 News चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें देखते रहिए MP7 News